ध्यान रखने योग्य बातें अपना कीमती समय निकाल कर ज़रूर सुने। पहला नंबर है, लकड़ी के चूल्हे पर खाना बनाकर खाने से आप ज़्यादा स्वस्थ रहेंगे। दूसरा है, शाम के समय मीठा मत खाओ, कड़वा खाओ, ज़्यादा सेहतमंद रहोगे। तीसरा, बालों पर कंघा ना करने पर बाल बहुत जल्दी टूटने लगते हैं। चौथा नंबर है, शाम के समय प्याज का सेवन करने से बवासीर की बीमारी घेर सकती है। पांचवा नंबर है, दूध के साथ जलेबी खाने से शरीर का दर्द ठीक हो जाता है। छठवां नंबर है, लहसुन के रस में नमक मिलाकर खाने से पेट दर्द में आराम मिलता है। सातवां नंबर है, रात के खाने में लहसुन की एक कली ज़रूर खाएं, पेट के लिए बहुत फ़ायदेमंद होता है। आठवां नंबर है, कुम्हार की काली मिट्टी में ज़रा सा देसी घी मिलाकर सूजन वाली जगह पर लगाने से सूजन जल्दी ठीक हो जाती है। नौवां नंबर है, सुबह के नाश्ते के बाद दो अंजीर खाने से लिकोरिया जैसी बीमारी ठीक हो जाती है। दसवां नंबर है, जिन लोगों को रात में देर से सोने की आदत है उन लोगों के पैरों में दर्द होने की समस्या हो सकती है। ग्यारह नंबर है, दस ग्राम किशमिश को देसी घी में मिलाकर खा खाने से चक्कर आना बंद हो जाता है। बारह नंबर है, काले अंगूर पेट की सफाई के लिए बहुत फ़ायदेमंद होते हैं। तेरह नंबर है, नींबू की पत्तियों को सूंघने से सर दर्द ठीक हो जाता है, ठीक होता है। चौदह नंबर है, कुछ जहरीली चीज़ें मुंह में चली जाएं तो नमक चाट लो, इससे जहर का असर खत्म हो जाएगा। पंद्रह नंबर है, चार पांच काली मिर्च मक्खन के साथ खाने से शरीर की सूजन कम हो जाती है। सोलह नंबर है, अगर पेट में गैस बन रही है तो सौंफ को भूनकर गुनगुने पानी के साथ खाने से गैस ठीक हो जाती है। सत्रह नंबर है, आलू की सब्जी बना रहे हो तो उसमें कस्तूरी मेथी डाल दें, इससे सब्जी का टेस्ट बढ़ जाएगा। अठारह नंबर है, अठारह नंबर है, अगर आपका बच्चा मिट्टी खाता है तो उसे केले में शहद मिलाकर खिलाएं, इससे मिट्टी खाना बंद कर देगा। उन्नीस नंबर है, पान के पत्ते का रस आँखों में डालने से आँखों का लालपन ठीक हो जाता है। बीसवां नंबर है, रात को चेहरे दही की मलाई लगाने से चेहरे की झुर्रियाँ कम हो जाती हैं। इक्कीसवां नंबर है, खाना खाने के तुरंत बाद सोने वाले को बहुत सी बीमारियाँ हो जाती हैं। बाईसवां नंबर है, अंगूर और नमक खाने वाले को कभी भी फेफड़ों का कैंसर नहीं होता है। तेईस नंबर है, छिलके सहित आम खाने से बांझपन की बीमारी दूर हो जाती है। चौबीस नंबर है, जंग लगी चीज़ों पर नींबू रगड़ने से जंग बहुत आसानी से साफ़ हो जाता है। पच्चीस नंबर है, हरी इलायची, हरी चाय में गुड़ डाल के पीने से चेहरे की झुर्रियाँ ठीक हो जाती हैं। छब्बीस नंबर है, रोज़ाना चुटकी भर काला नमक खाने से दिल की बीमारी नहीं होती है। सत्ताईस नंबर है, कच्चा बादाम खाने से आँखों की परेशानी हो सकती है। अट्ठाईस नंबर है, सुबह उठकर आँखों में पानी के छींटे मारने से आँखें साफ़ हो जाती हैं। उनतीस नंबर है, अगर आप चाहते हैं कि आप सुंदर दिखें तो दही और मलाई को मिलाकर चेहरे पर लगाएँ। तीसवां नंबर है, अगर आपको कमजोरी महसूस हो तो आप काजू का सेवन करें। इकतीस नंबर है, कच्चा पत्ता, कच्ची पत्ता गोभी को सलाद में खाएँ, इससे पेशाब खुलकर होती है। बत्तीसवां नंबर है, नमक और शहद मिलाकर दांतों की सफाई करने से दांत अच्छे सफ़ेद हो जाते हैं। तैंतीस नंबर है, अगर आपको दिमागी टेंशन रहती है तो आप ज़्यादा पानी पिएँ। चौंतीस नंबर है, पनीर खाने से दिमाग तेज होता है क्योंकि पनीर में विटामिन बी होता है और हमारे मेमोरी को तेज करता है। पैंतीस नंबर है, खाना खाते समय शांति से खाना खाना चाहिए जिससे हमेशा पूरा पोषण मिलता है। छत्तीस नंबर है, हर रोज़ चेहरे पर गुलाब जल लगाने से चेहरा साफ हो जाता है। सैंतीस नंबर है, जब डेंगू के लक्षण दिखाई देने लगे तो कीवी का सेवन कर लेना चाहिए। अड़तीस नंबर है, जिन लोगों का बीपी हाई हो उन लोगों को किशमिश का सेवन करना चाहिए। उनतालीस नंबर है, अगर आपको नाक सूखने लगे तो सरसों का तेल लगाएं। चालीस नंबर है, दिल के रोगों के लिए, दिल के रोगों के लिए केले का जूस बहुत फ़ायदेमंद होता है क्योंकि ये शरीर को साफ़ करता है। इकतालीस नंबर, किडनी स्टोन को दूर करने के लिए तरबूज के जूस का सेवन करना चाहिए। बयालीस नंबर है, सरसों के तेल में नमक मिलाकर लगाने से दांतों का दर्द दूर हो जाता है। तैंतालीस नंबर है, खाना बनाते समय सेंधा नमक, सरसों तेल, घी का इस्तेमाल करें, रिफाइंड तेल नुकसानदायक हो सकता है। चवालीस नंबर है, रात को सोते समय चाय से परहेज करना चाहिए वरना नुकसानदायक हो सकता है। पैंतालीस नंबर है, रात को सोते समय हल्दी वाला दूध रोज़ पिए, बहुत फ़ायदेमंद होता है। छियालीस नंबर है, रोज़ाना दूध का सेवन करने से चेहरे की झुर्रियाँ ठीक हो जाती हैं और पैरों का दर्द भी ठीक रहता है क्योंकि दूध में कैल्शियम होता है। सैंतालीस नंबर है, बासी खाना खाने से हाजमा खराब होने लगता है और दिमाग कमज़ोर होने लगता है। अड़तालीस नंबर है, अगर खांसी ज़्यादा आ रही है तो मीठा नहीं खाना चाहिए, नहीं तो आपको खांसी ठीक नहीं होगी, बल्कि और बढ़ जाएगी। उनचास नंबर है, रोज़ाना भुने चने खाने चाहिए। भुने चने खाने से ताकत मिलती है और दिमाग तेज होता है। पचास नंबर है, कब्ज की प्रॉब्लम है तो रोज़ पपीता खाना चाहिए, इससे आराम मिलेगा और पेट साफ रहेगा। इक्यावन नंबर है, सुबह उठते ही गुनगुना पानी पीना चाहिए, इससे शरीर को बहुत फ़ायदा होता है। बावन नंबर है, अगर नाक बह रही है तो अदरक वाले पानी से भाप लें, बहुत फ़ायदा होगा। तिरपन नंबर है, अगर आपका पेट बढ़ रहा है तो कच्चा फलसा खाने से कुछ ही दिनों में पेट की चर्बी पिघलना शुरू हो जाएगी। चौवन नंबर है, कोहनी पर मल्टा का छिलका लगड़ने से कालापन दूर हो जाता है। पचपन नंबर है, सफ़र में जाने से पहले पुदीने को खाने से उल्टी या मितनी जैसी दिक्कत नहीं होती है। छप्पन नंबर है, जो चना और मक्के की रोटी बनाकर खाते हैं उनका शुगर कंट्रोल रहता है। संतावन नंबर है, लहसुन को जलाकर शहद मिलाकर फोड़े फुंसियों में लगाने से फोड़े फुंसियाँ ठीक हो जाते हैं। अंठावन नंबर है, चावल खाने के बाद दूध ना पिएं, इससे पेट खराब हो जाता है। उनसठ नंबर है, प्याज का रस चेहरे पर लगाने पर चेहरे के दाग धब्बे दूर हो जाते हैं। साठवां नंबर है, जो औरतें सोने से पहले अपने पैरों के तलवे की मालिश करती हैं उन औरतों को कोई भी बीमारी नहीं होती है। इकसठ नंबर है, इकसठ नंबर है, गाजर का हलवा खाने से पेट की पथरी कटकर बाहर आ जाती है। बासठ नंबर है, मेथी दाना को रात में पानी में भिगो कर खाने से शुगर की बीमारी होने का खतरा नहीं होता है। तिरसठ नंबर है, अगर आपके सीने में जलन होने की समस्या है तो गुड़ और जीरे का पानी पीने से ठीक हो सकती है, ठीक हो सकती है। दोस्तों, आज की वीडियो में बस इतना ही। मिलते हैं फिर एक नई वीडियो में नई जानकारी के साथ। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें ताकि मैं जब भी कोई भी नई वीडियो डालूं तो सबसे पहले आपको मिले। वीडियो पूरा देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो। Thanks for watching friend, thank you so much.